चलिए सीट बेल्ट बांद लीजिए, क्योंकि हम हवाई यात्रा के इतिहास के सफर पर निकल रहे हैं। 1890s में, जर्मनी में आटो लिलियन्थॉल ने गजब के ग्लाइडर बनाए। लगभग उसी समय, फ्रांस और USA के बीच काम करते हुए, आक्टिव चन्यूट ने बाइप्लेन डिजाइन डेवलोप किया। लिकिन USA के राइड ब्रदर्स ने पावर्ट फ्लाइड के लिए गंभीर कोशिशें शुरू की। फिर आया वो एतिहासिक दिन, 17 दिसंबर 1903. नॉर्थ कैरोलाइना में और्विल और विल्बर राइट ने पहली पावर्ट फ्लाइड हासिल की। बीसवीन सदी के शुरुआती सालों से 1940s तक बड़ी तेजी से विकास हुआ। बाइपलेन, मोनोपलेन में बदल गए और एंजिन की ताकत और एफिशेंसी में बहुत सुभार आया। वर्ल्ड वार वन और ड्यू के दौरान हवाई जहास बहुत इंपॉर्टन मिलिटरी एसेट बन गए। 1940s में जेट एंजिन्स के आने से मॉडर्ण एरा शुरू हुआ। जिसने कमर्शल एविएशन में क्रांपी लादी। आज एडवाई जहासों को बदल दिया है। अब हमारे पास रिसर्च में एलेक्ट्रिक और हाइब्रिड एलेक्ट्रिक प्रोपल्शन है। राइट ब्रदर से लेकर मॉडर्ण जेट्स तक हवाई जहास का सफर इंसानी बुद्धी और इनोवेशन का सबूत है। उंची उडान भरे बड़े सपने देखें।